अलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एक्जाम क्रेजर में दोस्तो जैसा कि हमने आप से कहा था कि जो चार प्रपत्र डाउनलोड होंगे इस टैनो इंटर्वियू के लिए तो वो आपको कैसे फिल करने हैं इसके उपर हम वीडियो लेकर आएंगे तो आजका हमारा वीडियो इसी के ऊपर है और आपको कैसे फिल करने हैं आज की वीडियो में हम आपको बताएंगी और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए क्योंकि इस टैनोग्राफर इंटर्वीव को लेकर हम लगातार वीडियो ला रहे हैं और जब तक इंटर्व्यू नहीं हो जाएगा तब तक हम कंटीन्यू वीडियो लाते रहेंगे तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और कैसे आपको प्रपत्र बढ़ने हैं देखते हैं तो इसमें चार प्रपत्र डाउनलोड हुए है तो यह पहला प्रपत्र है प्रपत्र एक आप यहां पर दिख रहे हैं तो सबसे पहले आपको यहां पर यहां पर नाम लिखना है और यहां से स्टार करते हुए आपको फोटो के ऊपर तक ले जाना है ठीक है अब आगे देखते हैं यहां पर देखिए यह आपको नहीं भरनी है वहीं पर भराई जाएगी आगे देखेंगे पद या सेवा का नाम जिसके लिए अबियर्थी आवेदन दे रहे हैं तो आपको यहाँ पर आसू लिपिक या स्टेनो ग्राफर दौनों में से आप कुछ भी लिख सकते हैं दूसरी नमर पर अबियर्थी का नाम तो यहाँ पर आपको हिंदी और अंग्रेजी हिंदी में आपको यहाँ पर नाम लिखना है और जो अंग्रेजी में दिया गया है तो वो यहाँ पर लिखकर आएगा ठीक है दोस्तों यहाँ पर इंग्लिस में जब पर पत्र आप डाउनलोड करेंगे जैसे आप डाक कोई टिकट करते हैं या करते हैं कोई कागज को तो यह पत्र ब्हवार यानि की पत्र के लिए आप जो पता लिखती है तो वही पता आपको यहां पर लगना दो श्थाई निवसिए तो इस वाले पता अपना लखना है ठीक है अगला देखेंगे माचमा जो point है उसमें जन्मति थी तो यहां पर आपको date of birth डालनी है अंकों में और सब्दों में date of birth यहां पर अंकों में पहले से ही आएगी इसमें तो आपको सब्दों में यहां पर date of birth अपनी फिल करनी है और date of birth कैसे फिल करनी है इसमें भी कई अब्यर्थ का न्फूजन में रहती हैं तो आपको बता दें कि जैसे आपकी date of birth है 5,10,95 तो आप सीधा लखेंगे 5 October 1995 ऐसे नहीं लखना आए कि जैसे कोई सोचे कि 0,5,1,10 तो इस तरीके से नहीं आपको सीधा लखना आए 5,10,95 या जो भी आपकी date ओपर ठीजा अब्यर्थ के पधा या पती तो यहां पर आपको पती का नाम गाय जो इसमें कॉलम है वो है अब्यार्थी के पिता या पती का पता यदि मृत नहों तो अंतिम पता तो यहां पर आपको अपने पिता या पती उनका आपको पता लिखना है अगर वो मृत हैं मृत हो चुके हैं तो उनका अंतिम पता आपको यह गावाले कॉलम में लिखना ठीक है आगे वड़ते हैं जो घास में दिया गया है क्या पिता या पती ने कभी अपनी राष्टियता बदली है यदि यहां तो पूरा विब्रण दे तो क्या आपके पिता ने या पती ने कभी राष्टियता बदली है अगर बदली है तो आप यहां पर हां करेंगे और अग करेंगे तो आपको पूरा विवरण यहां पर देना होगा अगला जो है सात्मा पॉइंट उसमें हैं क्या अब्यर्थी तथा अब्यर्थी के पिता या पती जन्म तथा अधिवास भारतिय नागरिक हैं यदि नहीं तो पूरा विवरण दें और आवस्यक प्रमार पत्र भी स नहीं करना है और आपको पूरा विवरण देना होगा और उसमें आवस्यक प्रमार पत्र मांगे जाएंगे वह भी आपको सनलगन करने होंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं जो आठमा पॉइंट है उसमें दिया गया है क्या अब्यर्थी विग्यापन में उलिखे किसी प्रका चाहते हैं या उन्हें आरचन मिल रहा है तो उन्हें यहां पर हां करना होगा और हां करने के बाद वर्ग या जाती और उप जाती यह उन्हें विवरण यहां पर फिल करना होगा और अगर नहीं है तो यह कुछ फिल नहीं करना है ठीक है अगला जो है उसमें दिया गया है क्या Vivian Nu वर गया जाती कि आयू सिवाओ में देह छूट का लाब चाती है और जो प्रमार पत्र मांगे जाएंगे सनलगन उसमें करनी है जो भी डोकोमेंट ले जाएंगे उसमें ये प्रमार ौपत्र आपको सनलगन करने होंगे और अगर नहीं तो फिर आपको नहीं करना है ठीक है अब चलिए अगला पेज देखते हैं ये पेज नंबर एक था अब दूसरा देखेंगे तो यहां पर नॉमा जो पाइंट दिया गया है क्या अब्यार्थी विवाहत है तो अगर विवाहत है तो हां और नहीं है तो नहीं करना है आपको, खा जो point house में दिया गया है, यदी हाँ तो क्या अभ्यर्थी की एक या एक से अधिक जेवित पतमिया है, यह पुर्स अभ्यर्थियों के लिए, अथ्वा क्या अभ्यर्थी ने ऐसे पुरुस से करना विबढ देना और अगर नहीं है तो आपको नहीं कर देना है ठीक है अगला जो दसमा पॉइंट है उसमें हैं सभी स्यक्षिक तथा प्रविदिक परीच्छाओं जिनमें अब्यरती उत्रीन है उन उपादियों का पूरा विब्राण तो यहां पर आपको अपनी स्यक्ष करेंगे उसके बास आत्वा ग्रेडिंग में अग alumin चलने लगा तो आपको वरिदो इहां पर तो फिल कितने प्रतिसत मार्क्स आए वो आपको यहां पर प्रतिसत फिल करना है उसके बाद प्रदत प्रमाणपत्र संख्या तो यहां पर आपको प्रमाणपत्र संख्या फिल करनी है और प्राप्त विस्ष्टता का विवरण का मतलब होता है जिस सब्जेक्ट में आपके वह आपको प्रप्ता की पृतिस्त यहां पर बरना है प्रामाणपतर संख्या और यहां तो इसमें सनातक आएगा तो इसनातक मैं भी से यही process रहेगा जो भी हमने आपको बताया खतार आपके पास इसनातक मैं उसनाक उत्तर है तो आहीं सब करना होगा ठीक है आब आगे देखते है आनस्यक्षिक प्रविदिक डिप्लॉमग दिग्री अहरतनाओ दिका वि wann अगर आपके पास इन सब की अलाभा और कोई डिप्लॉमा है डिग्री है यह कोई भी जफरतां आप रखते हैं, तो आपको उसका आप दे सकते हैं। सब्जेक्ट रह लेंगे। यहां पर यहां पर आपको प।्रतिसथ कितने प्रिसाथ आपको aller L चीज़ें आपको इसमें फिल कर देनी है जो ग्यार्मा पॉइंट है उसमें है खेल कूद सारीरिक व्यायाम में प्राप्त प्रवीर्णता तथा पाठियोतर कारियों में भाग लेने का यदि कोई हो पूरा वेवरण दें तथा प्रमार पत्र सनलगन करें तो यहां पर आपक है और जो प्रमार पत्र हैं वो भी आपको सनलगन करना होगा तो यह हो गया घ्यार्मा पॉइंट अगला जो है बार्मा पॉइंट है अब यार्थी अपनी विगत तथा वरतमान नीक्तियों का पूर्ण वीवरण नीचे दे निए तो यह जो है इसमें है कि अगर कोई विय आपको फिल करना है तो यहां पर पद का नाम वेतन तथा वेतन क्रम यहां पर आपको फिल करना है सेवा योजक का नाम तथा पूरा वेवरण यहां पर फिल करना है प्रवेश ती आपने कब उस पद को जोईन किया वह यहां पर आपको फिल करना है नियुक्ति का इस्थान औ प्ओर प्ध या पध त्याक की दसा में पध शोड़ने कीती थी तो आपने उस पध को कब शोड़ा तो वो यहां पर आपको इसमें डिट डालनी है ठीक है अब जो त्पर बंट है त्पर से अ ंवरे तथा अधिमानी एह रता हों से संबंधत निमने वेबरन दे तो यहां पर आपको अनिवार एहरता और अधिमानी एहरता यहां पर दोनों आपको वेबरन देना है अनिवार एहरता में क्या रहेगा आपको हाई स्कूल सबसे पहले आप फिल करेंगे प्रदत्य प्रमारपत्र संख्या जो हाई स्कूल की प्रमारपत्र जैए अगर आपने सैना में कमसी कम दो वर्स की किये तो वह आप यहां पर विबराद देंगे उसका और प्रमारपत्र संखिया यहां पर इसकी फिल करेंगे या इन-सी-सी का आपको आपकी पास छेंगे तो उसका आपको यहां पर विबराद केरत देनाATOR और प्रमारपत्र संख्या यहां पर आपको फिल करनी है ठीक है अब जो चौधमा पॉइंट है उसमें दिया है क्या ब्यरती ने टिटोरियल सेना में कम से कम दो वर्स की सेवा किये तो ये अधिमानी एहरता होती है यदि हाँ है तो हाँ कीजिए और प्रमारपत्र संख्या लिखिए और नहीं है तो नहीं कर दीजिए दूसरे में NCC का है तो हाँ कीजिए और नहीं है तो नहीं कर दीजिए पंद्रमा पॉइंट जो है उसमें है क्या ब्यरती को किसी फौसदारी नयायाले दोरा दंडित किया गया है यदि हां तो पूरा पूरा विवरण दें और जो खा पॉइंट है तो इसमें जो कामें था अगर ऐसा है तो आपको हां करना है और पूरा विवरण देना है और अगर नहीं है तो आपको यहां पर नहीं कर देना है और जो खा है उसमें क्या ब्यरती किसी रज लोक सेवा आयो द्वारा प्रतिवारत यानि डिवार किया गए है यदि हां तो विवर्ड लें और अगर आपको किसी परिच्छा से प्रतिवारत कर दिया गया था, कर दिया गया है, तो उसका आप यहां पर हां करेंगे, तो आपको विवरड देना होगा, और अगर ऐसा नहीं है, तो आप यहां पर नहीं कर दीजिए, गाव में क्या है किसी अबियर्थी, क्या अबियर्थी का भी राजिकी सेवा से, पदिच अनिता आप यहां पर नहीं कर देंगे अगला देखते हैं सूलमा पॉइंट इसमें दिया है अभीदन परिच्छा सुल्क के निमत जमा की गई रासी का पूरा विवराण तो देखिए यहां पर जब आपने फॉर्म फिल किया था इसका तो उससे संबंदित कुछ इसमें की थी तो उसका जो बैंक । रंजक्सन एडी होती है वो आपको यहां पर फिल्क करनी है ठेगे दोस्तों तो और धन्रासी अंकों में जितनी अपने फीस पे की थी तो उसकी आप ठैप को फिस फिल allemaal च्छिञती ख़रा injection किया था वो डेट आपको यहां पर डालनी है बैंक का नाम जिस बैंक से आपने फीज कटाई थी तो उस बैंक का नाम यहां पर आपको डालना है और जनपत जो जिला है आपका जो जनपत है जिस जनपत से आपने फॉर्म फिल किया था और जिस जनपत में आप बैंक है उसका पत्रमा तो इसमें दिया है यदि अब्यर्थी अपने चैन के समद्ध में आयो को कोई विसेश अहरता या अनुवव देना चाहे जो उपर दियेगा इस नम्मों में ना आया हो तो यहां एक अलग से विवर्ण दें और उसे आवेदन पत्र के साथ नत्य कर दें तो अगर किस उसका जो सर्टिफिकेट होगा तो वह आवेदन पत्र जो डोकुमेंट आप ले जाएंगे उसके साथ आपको यह नत्य करना होगा ठीक है अब नीचे की और यहां पर आप देखेंगे अब्यर्थी द्वारा घुशना तो यहां पर आपको अपना नाम डालना है और नीचे यहां दिनांक जिस डेट को आप यह जो चारह प्रपत्र हैं यह फिल करेंगे तो वो डेट आपको यहां पर डालनी है इस्थान इस्थान आपको यहां पर डालना है जो आपका पता था तो वह यहां पर इस्थान आपको डालना है अब यारती का हस्ताक्चर यहां पर करना है पूरा नाम और पूरा पता यह आपको फिल करना है आप आगे देखेंगे अभी आया है प्रपत्र तो यहां पर प्रपत्र टू है यह तो प्रपत्र टू में आपको क्या करना है यह देखिए एक नंबर है अब्यर्थी का पूरा नाम हाई स्कूल प्रमार पत्र के अनुसा है दूसरा नमबर पिता का पूरा नाम उपनामों के साथ यदि कोई हो तो यहां पर आपको अपने पिता का नाम लिखना है पूरा माता का पूरा नाम उपनामों को साथ तो आपको यहां पर अपनी माता का पूरा नाम लिखना है चौसा जो point उसमें है राष्ट्यता से समझे तो पिता की आपको राष्ट्यता लिखनी है माता की राष्ट्यता लिखनी है पती की अगर आप पती को करते हैं इसमें तो पती की लिखनी है और पत्नी की इसमें तो पत्नी कर देनी है और जन्मिस्तान पती या पत्नी का जो जन जन्मिस्तान और पतनी का भी जन्मिस्तान यहां पर लिखना होगा अगला जो पॉइंट है पांचमें नमबर का इस्थाई निवास का पूरा पता तो आपका जो यहां पर इस्थाई पता है वो आपको यहां पर फिल करना है गाउं थाना कौन सा थाना पड़ता है आपका जि यदि कोई पाकिस्तान का निवासी है और वो भारत में रह रहा है ठीक है तो उसे वहां का पता उस देश का पता लिखना होगा पूरा यहां पर और भारत में प्रोवेजन करने की तारिक और भारत में वो कब से यहां पर रह रहा है तो वो डेट यहां पर आपको लिखनी पूरा पता लिखना है आगे बढ़ेंगे आयू तथा जर्म की तारीक तो यहां पर आपको डेट आप बर्थ यहां पर डाल लिए यहां पर अंकों में पहले से दिए जाएं तो यहां पर दोस्तों आको अ सब्यां को अफस्वी आयू के बादश्राप्ड की उसका विब आना है तो आपको यहां पर इस्कूल अगर आपी हुए तो आपको यहां पर हाइज लिखना एं इन्टर लिखना ए ठीक है और यहां पर प्रविस का दिनाग जब आपने लिया हो तो उसका प्रविस का दिनाग छोड़ने का दिनाग उस विद्याला को आपने कप छोड़ा यहां पर लिखना है परिच्छा जो पास की हो जो आपने परिच्छा उतनी की है उस परिच्छा का यहां पर नाम आपको कि यदि कोई हो पूर्ड विवर्ण तथा पता जहां उमीदवार ने पहले काम किया हो तो यहां पर आपको अगर आपने किसी उमीदवार ठीक है यदि उसने कोई काम किया है पहले या वर्तमान में कर रहा है तो जो जहां पर कार्य कर रहा है उसका आपको यहां पर विवड़ देना है पद का नाम ठीक है अब वदी कब से कब तक अगर आप छोड़ चुके हैं तो कब से कब तक आपने किया वो देना है यहां पर का कारण है वो आपको यहां पर लिखना है जो दसना दस्वा नंबर है उसमें है क्या आप कभी किसी नया जालाई द्वारा किसी अपराद के लिए गिरफतार अभियोजित निरुद अथवाबद अर्थदंडित दोस्ति सिद्ध किये गए या किसी लोक सिवा आयोग या किसी अ इसा है तो आप यहां पर हां कीजिए और उसका अकारण लिखिए पर अगर नहीं है तो आपको यहां पर नहीं लिख देना है अगला जो है पॉइंट वो है खा नंबर का क्या इस प्रमाड़ी करण परपत्र को भरते समाएं आप किसी के खिलाफ किसी नया जालाई आपकी हां करना है और अगर ऐसा नहीं है तो आपको यहां पर नहीं करना है ठीक है यहां पर यहीं दिया है यदि का और खा का जवाब हाँ है तो आप हां करेंगे और उसका पूरा बेवर्ड देंगे और अगर नहीं है तो आपको यहां पर नहीं कर दिना है आगे देखेंगे और इस्थान इस्थान आपको अपने गाउन का नाम या जो भी आपका सहरे है वो नाम यहां पर आपको डालना है अभ्यारति का हस्ताक्षरा , पूरा नाम और पूरा पता कि TWIE है दोस्तों आगे देखते हैं पर्पत्र 3 फॉपत्र 3 है ये तो प्रपत्र 3 में यह से देसनाप पत्रक कहते हैं, इसमें आपको क्या करना है, देखिए, अब्यार्थी का नाम, तो आपको यहां पर हिंदी में नाम लिखना है, अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में यहां पर पहले से ही नाम आएगा, पिता या पती का नाम, तो आपको यहां पर अपनी पिता का नाम है पत्र बेभार का पता आपको यहंपर फिल करणा है जिए वाया पत का नाम जिसके लिए आभिदान की दे रहय तो वह दैनुगर्फर या सिटेनुगर्फर या पटेनुगर्फर या प् अब ही अपने आपको बताया था उसे हिंदी में कहते हैं आसू लिपक ठीक है दोस्तों आसू लिपक या इस्टनोगराफर आप कुछ भी लिख सकते हैं आगे देखेंगे क्या आप अनुसूचे जाती अनुसूचे जाती अन्य पिछडी जाती स्वतंतरता संगराम सेनानी के आस्ट ये सेवा ये सेवा से बेमक्त इमरजैंसी यदि आप अनुसूचित जाती या जो इसमें दी गई है जो केटे गई उनमें से आप अगर आपका जवाब हां में आता है तो आपको वो उसकी वर्ग लिखना है जाती लिखनी है और उप जाती यहां पर फिल करनी है ठीक है स्यक्चिक तथा प्रविदिक योगता है अब देखिए आपको कौन कौन सी योगता यहां पर फिल करनी है तो यह देखिए परिच्छा जिसमें उत्रीड हों स्यक्चिक अत्वाब प्रविदिक योगताओं का मतलब होता है दोस्तों अगर आपने ग्रेजुएशन है आपके पास तो आप यहां पर ग्रेजुएशन कौन सी आपकी बीस्ती है या भी ए तो वह आपको यहां पर फिल करनी है अगर आपके पास एमे या एमस्ती है तो वह भी आपको यहां पर फिल करनी है ठेक है विसाय आपने जोंसे सब्जक्ट लिए वह आपको यहां पर फिल करनी ह है है आगे दिखेंगे विगवा था लीगत विंबर्तमान नीक्तियों का विवडों को यहां पर आपको आप дости से अगर पर हैं किसी आपकी किसी में न्यक्ति में हो चुकी है और या आप porte कोई किसी पत पर काम किया है और अभी आप उसे छोड़ चुके हैं तो उसका आपको यहां पर वेवर देना है किस तिती से किस तिती तक आपने किया वो यहां पर भड़ना है जिस पत पर काम किया हो या कर रहे हो उसका नाम अथवा नियुक्पी का सुरूप तो यहां पर यह फिल लगाएंगे जो भी डॉकुमेंट का आप यहां पर विवड़ देंगे तो वो सारी डॉकुमेंट आपको जो भी आप यह चार प्रपत्र ले जाएंगे जो भी डॉकुमेंट ले जाएंगे उसके साथ में आपको यह ले जाने हैं ठीक है अब देखते हैं प्रपत्र चार चौथा प्रपत्र है उसमें क्या आपको करना है तो प्रपत्र चार में हैं यह देखिए यहाँ पर आपका स्री, स्रीमती, कुमारी तो आपका यहाँ पर नाम पहले इसे ही डलके आएगा तो अगर आप मेल हैं तो स्री मती कुमारी आप यहां पर कट कर देंगे और अगर फीमेल हैं तो आप यहां पर स्री और स्री मती मैं से या कुमारी मैं से जो भी हो तो आप जो नहीं है उसे कट कर दीजीगा ठीक है आगे देखते हैं आगी आञाँ आ आपको जो रौपतांक आपके रौट बिस्कूल is ng ब्राइड जो इसका आपको यहां पर पूरा दिलना है तो कैसे करना है चली हैं सबसे पहले हाई स्कूल में यहाँ पर तीन सब्जेक्ट तो पहले से दिया है हिंदी अंग्रेजी गड़त और जो भी आपने सब्जेक्ट लिए वह यहां पर चौते पांचमें और छेटमें नंबर में आप फिल कर दीजिए ठीक है उसके बाद आपको यहां पर प्राप प्राप तांग वह आपको यहां पर फिल करने है और जो पूरांग है वह आपको यहां पर फिल करना है इसना तक मैं भी वही जितने प्राप तांग यहां पर और यहां पर इसना को तर मैं भी वही प्राप तांग इस वाले कॉलम में और पूरांग इस वाले कॉलम में और प्रिच्छा जदी कोई उत्रीन की है इसके अलावा भी आपके पास अगर कोई परराफ ता आप कीPatम किस वाले कोलम में आगे देखते हैं , currently का एक ये लिखना है हई स्कूल में आपकी जतने प्राफ्तांक टोटल है 일हां पर लखना और iSchool का यतना total आपका जो maximum marks यानि की पूरांग हुआ वो आपको यहां पर फिल करना है आगे था intermediate तो intermediate में जितने भी आपके marks थे तो वो आपको यहां पर फिल करना है और जो पूरांग था वो आपको यहां पर total फिल करना है ऐसे ही ग्रिज्वेशन का ऐसे इसनाक उतर का ऐसे एगर आपके पर पर अन योगता है तो उसका ठीक है दोस्तों अब यहाँ पर देखिए स्रेणई जिसमें परिच्छा उत्रीण की तो यहाँ पर आपको श्रेणई लिखनी है अपने प्रत्थम स्रेणई में कि या दूती स structure करनी है ठीक है अब आंगे देखेंगे ये है जो हमने आपको बताया था page ठूर फ्रफ्रेंस में आपने पढ़ा होगा कि पूष्ट प्रफ्रेंस हमने आपको बताया तो कैसे पूश्च प्रफेंस आपको करना है उसके लिए या फिल फिल करना होगा तो यहां पर आपको registration नंबर फिल करना है यहां पर रोल नंबर यहां पर नाम और यहां पर date of birth ठीक है अब देखिए आगे कि इसमें विवाग का नाम तो इसमें 14 तरह की पूस्ट हैं 14 विवाग हैं इसमें और किस तरह से आपको वरीता देनी है तो वह देखिए जैसे माली यह पांचवें नंबर की है और इससे आपको पहले नंबर पर वरीता देनी है ठीक है तो आप इसके सामने वाले कॉलम में 01 लिख देंगे ठीक है इसके सामने वाले कॉलम में आप 01 लिख देंगे और अगर जो यह सात्मे नंबर का है इसे आपको दूसरी नंबर में वरिता देनी है तो इसके सामने वाले कॉलम में आप 02 लिख देंगे ठीक है आगे वाला जो कॉलम में सब्दो आपको नंबर एक पर रखनी है तो उसके सामने आप एक लिखेंगे जीरो वन लिखेंगे जो दूसरे पर रखनी है वो जीरो टू लिखेंगे और सब्दों में आप उसकी सामने सब्दों में लिख देंगे ठीक है आगे देखते हैं और यहां पर एक चीज आपको एक बात ध तो यहां पर आपको यहां पर आपको फिल करने है ठीक है अगे वाला देखेंगे यह स्वागुषणा पत्र जब आप वहां पर इंटर्व्यू देने जाएंगे तो यह भी आपको फिल करना है इसमें आपको क्या करना है अभिलेख सत्यापन एथी तो अभिलेक सत्यापन एथी का मतलब वही है जो डेट आप जो जिस दिन आप यह फॉर्म फिल करेंगे तो वो डेट आपको यहां पर फिल करनी है और यह सारी आप जो इसमें दिये गए हैं यह पढ़ने ना इसमें क्या क्या ले जाना है माक्स है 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 और यह सब पानी की बोतली इसमें आपको लेके जाना है ठीक है दोस्तों आगे देखेंगे आपको यहां पर अब्यार्थी के अस्ताक्षर यहां पर आपको अस्ताक्षर करने है और पंजी करन संख्या आपको यहा तो बस दोस्तों यही थे चारों प्रपत्र और पोश्ट प्राफेंश के बारे में भी आपको बताया रोगेगेश में भी समझ में आपको बताया तो उम्मेद करता हूं कि आपको यह समझ वहाते हैं और आपके दिमाग में कोई भी आपको डोकुमेंट ले जाने है वो सब बताएंगे तो अगर आपने आपको अगर वीडियो पसंद आ जाओ तो इसे लाइख जरूर किजिएगा और और शेयर किजिए से अगर चैनल पर नए है तो इसे सबस्क्राइब जरूर किजिए मिलते हैं नए वीडियो में थैंक यू झाल झाल